Good morning friends and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब अच्छे होंगे, सब बहुत बढ़िया होंगे। तो जी दिन है आज सोमवार का, तारीख है बारह दिसंबर और अभी जो है टाइम हो रहा है ना, करीब बज गए हैं छः बज गए थे अभी। और मैं ना उठी थी साढ़े पाँच बजे करीब, सुबह साढ़े पाँच बजे उठी थी आज मैं। और तभी उठने के बाद मैंने झाड़ू वगैरह लगाई और फिर उसके बाद मैंने किया क्या ना, मैंने बथुआ उबालने के साथ साथ है ना, मैंने आलू भी उसमें उबालने रख दिए थे। मतलब एक साथ दोनों चीज़ों को मैंने उबाल दिया था। लेकिन आ, मैंने फ़ोन तो ट्राईपोड पे रख दिया था, लेकिन मैं उसे ऑन करना भूल गई। और सच बताऊँ तो मुझे खुद भी बाद में ध्यान आया कि मैंने फ़ोन तो ऑन किया ही नहीं है। मतलब ट्राईपोड पे सब कुछ रेडी था और हैंड टू हैंड ही मैंने मशीन भी भर दी थी और मशीन को भी चालू कर दिया था और तभी उसके बाद मैं लगी थी अपने ये सब काम करने। एक्चुअली बच्चे जब स्कूल जाते हैं ना, जैसे काफ़ी दिनों से चल ये रहा था कि शादी वगैरह की छुट्टियाँ हो रही थी, तो शादी वगैरह की वजह से बच्चे नहीं जा रहे थे और जिस भी टाइम उठो तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। लेकिन अभी आ, एकदम आज एकदम रूटीन चेंज सा हो गया था ना, तो अचानक से मेरी आँख खुली थी साढ़े पाँच बजे और ठंड का टाइम होता है तो सुबह उठने में थोड़ी सी दिक्कत तो होती ही है। तो तभी लेकिन मैं उठ ही गई थी, सवा पाँच बजे मेरी आँख खुली थी, उसके बाद साढ़े पाँच तक मुझे उठते उठते हो गए थे। और फिर उसके बाद मैंने आलू वगैरह उबाले और ये बथुआ वगैरह सब उबाल के मैंने रख दिया। अभी जो है ना, मैं बना रही हूँ आलू की पिट्ठी। आलू की पिट्ठी बनाई है और बथुआ जो उबला हुआ था ना, वो मैंने उसको आटे में मिला दिया है, नमक मिर्च मिला के और उसमें उबाल दिया, मतलब मिला दिया, आटा को मांड दिया है। क्योंकि जब वो हरे वाले पराठे और उसमें पिट्ठी भर के बनाऊँगी ना तो बहुत टेस्टी लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं। तो वही वाले पराठे आज मुझे बनाने थे, क्योंकि बथुआ जो है काफ़ी दिनों का रखा हुआ था और मैंने साफ़ करके रखा हुआ था, काट के रखा हुआ था और आज मैंने सोचा कि इसको कर ही देती हूँ। बथुआ तो है ज़्यादा तो था नहीं और थोड़ा बथुआ भी होता क्या है कि मतलब जब उसे उबालते हैं ना तो भुज के थोड़ा सा हो जाता है, बिल्कुल ज़रा सा। तो बस जो बथुआ था ना बस वही था। और अभी जो है ना मैंने बथुए को भी निकाल लिया है और मेरे से एक गलती हो गई थी कि मैंने आटा पहले मांड के रख लिया था, मुझे ध्यान नहीं था कि मैंने, लेकिन अब भी कोई दिक्कत नहीं है, इसमें हो जाएगा मिक्सअप। मैं अच्छे से दोबारा आटा मांड दूँगी इसको, मतलब आ, तो हो जाएगा ठीक। तो बस वही मैं कर रही थी यहाँ पर। बथुए को जो है ना वो जो होता है अदरक कूटने वाला, उससे जो है ना छेद रही थी, मतलब उबला हुआ बथुआ है और उसको ऐसे कर रही थी। और उसके बाद आटे को जो है ना मैं बिल्कुल हरा कर दूँगी, नमक मिर्ची मिला। तो जी चलिए, आटा तो बिल्कुल हरा हो गया है, देखिए मेरे हाथ में आप लोग देख ही रहे हैं। और फटाफट से इसको मैं ना इसमें इसके अंदर ही आलू की पिट्ठी रखूँगी। और धनिया वगैरह था नहीं, मतलब हरा धनिया वगैरह ख़त्म हो गया था, तो इसी वजह से मुझे ऐसे ही बनानी पड़ी थी पिट्ठी। और आटे को मैंने ना बिल्कुल पतला किया हुआ है, मतलब पराठे का आटा तो हमेशा पतला ही होता है ना, तो बस पतला किया हुआ है। और पिट्ठी को जो है ना पतला नहीं होने दिया था, पिट्ठी जो है बिल्कुल ठीक बनी हुई है।
और पराठे जो है ना बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छे टेस्टी बने हुए थे। जब कभी आटा टाइट हो जाता है ना तो उससे जो बहुत बेकार पराठे हो जाते हैं, मतलब पिट्ठी फूट जाती है और बाहर भागे भागे मतलब पिट्ठी बाहर निकल जाती है, पराठे फूट जाते हैं। लेकिन वो चीज़ नहीं थी आज जो है ना, बिल्कुल भी नहीं फटे थे और पराठे जो है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। तो देखिए पराठे मेरे बन के कितने अच्छे आए हैं, हरे वाले पराठे हैं और इसमें पिट्ठियाँ अंदर भरी हुई है और बहुत बढ़िया लग रहे थे पराठे देखने में तो। और आप लोग खाते ना तो बहुत ही अच्छे लगते ये पराठे। कभी-कभी ऐसा मन होता है ना कि मतलब छुट्टी के टाइम वगैरह पे ये सब चीज़ें करने का कि मतलब कुछ अच्छा सा breakfast हो जाए तो बढ़िया लगता है कभी-कभी। और ये सर्दियों के जो breakfast होते हैं ना, जैसे आलू के पराठे, मेथी के पराठे, बथुए के पराठे, मूली के पराठे, तो ये सब है ना बहुत अच्छे लगते हैं और winter स्पेशल होते हैं ये सब। तो क्योंकि गर्मियों में तो ये चीज़ें अवेलेबल होती नहीं है, तो सर्दियों में ही होती हैं और सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो देखिए पराठा मेरा बन के बिल्कुल हो गया है रेडी। तो मैं फटाफट से बच्चों के टिफ़िन में डाल दूँगी इनको और अपने लिए भी चाय के साथ जो है बना लूँगी और खा लूँगी। तो बच्चे जो है खाते हैं सॉस के साथ, तो जो टोमेटो सॉस होती है ना उसके साथ खाते हैं बच्चे, तो उनको सॉस के साथ ही अच्छे लगते हैं। तो मैंने उनके टिफ़िन में जो है ना सॉस रख दी है और एक एक पराठा दोनों के टिफ़िन में रख दिया है। तो जी चलिए यहाँ पर जो है इतने मैंने पराठे वगैरह बनाए ना, तब तक जो है मेरी मशीन के कपड़े भी दो तीन राउंड जो है घूम गए थे। और कपड़े घूम गए तो मैंने सोचा कि इनको खंगाल देती हूँ पहले, क्योंकि दूसरी तरफ दूसरी बार के कपड़े मैंने उसमें डाल दिए थे। और ऐसे ही धीरे धीरे अपना काम जो है ना टाइम टू टाइम मैं निपटाते चली जाती हूँ, कि उससे क्या होता है कि सर्दी से भी बच जाती हूँ और काम भी थोड़ा जल्दी हो जाता है। क्योंकि शादी का तो सारा काम वगैरह सब ख़त्म हो ही गया है। अभी जो है बहू जाएगी बुधवार को, तो लेने वाले बुधवार को आएंगे। तो अभी हमारे यहाँ पर अभी ऐसा कुछ काम था नहीं, तो मैंने सोचा था कि अगर जैसे ही मेरा काम अगर जल्दी हो जाता है तो मैं जाऊँगी घर पे मम्मी से मिलने, क्योंकि मम्मी से मिलने जब तक पापा ख़त्म हुए हैं और उसके बाद से मतलब कन, कन्या वाले दिन से मैं यहाँ आ गई थी और फिर उसके बाद जो है ना गई नहीं हूँ ना मैं, तो मैंने सोचा कि आज मैं मम्मी से मिलकर आऊँगी, क्योंकि अचानक से वो काम हुआ मतलब पापा छोड़कर हमें चले गए और फिर उसके बाद ही मैं सीधा यहाँ पर आ गई थी। और यहाँ पर भी देखिए शादी का ज़रूरी था तो इसी वजह से यहाँ पर आना पड़ा था। और अब मुझे जो है ना पाप मम्मी की मतलब बहुत ज़्यादा याद आ रही थी, तो इस वजह से मैंने इनको बोला कि मुझे मिलाकर ले आओ तो मुझे थोड़ा अच्छा लगेगा, तो इसीलिए मैं मम्मी से मिलने जो है चली गई थी वहाँ पर। और अभी मेरे को काम बस करना है क्या कि मुझे कपड़े आज इसलिए धोने पड़े क्योंकि कपड़े तो बहुत सारे हो गए थे और अगर नहीं धुलती ना तो कपड़े बहुत ज़्यादा हो जाते और भी, तो इसी वजह से मुझे कपड़े तो हैं धोने पड़े। और यहाँ पर मेरे कपड़े दो तीन राउंड के तो निकल ही चुके थे अच्छे से, और अभी जो है बर्तन साफ़ करने मेरे रह गए थे, तो मैंने पहले सोचा कि मैं फटाफट से जो है ना कपड़ों को खंगाल लेती हूँ ताकि मैं जल्दी से रेडी होकर जल्दी से जा सकूँ।
देखिए, पापा की कमी तो कोई पूरा कर नहीं सकता और कभी भी नहीं हो पाएगी पापा की कमी, हमेशा पापा जो है हमेशा यादों में रहेंगे। तो लेकिन पर फिर भी मम्मी को अगर आते जाते रहेंगे ना मम्मी के पास तो थोड़ा उनको भी अच्छा लगेगा और उनको भी ये लगेगा कि हाँ कोई है मेरा ध्यान रखने के लिए। वैसे तो भैया है वहाँ पर और भैया जो है काफ़ी अच्छे से मम्मी का ध्यान रखते हैं, लेकिन फिर भी जो है ना थोड़ा ध्यान देना पड़ता है और मैं कोशिश यही करूँगी कि मैं जल्दी जल्दी मम्मी से मिलने जा सकूँ। और आज जो है मुझे बस वहीं जाना था, तो काम तो ख़त्म बस ऑलमोस्ट हो ही गया था, बस कपड़े जो है ना थोड़े दो तीन राउंड के रहते थे। अच्छा ये भी है कि मतलब मैंने मतलब लाइव स्ट्रीमिंग काफ़ी दिनों से की नहीं, तो बस टाइम ही नहीं मिल पाया था इसलिए नहीं की थी, लेकिन मैं कल कोशिश करूँगी। तो कल जैसे ही होगा ना, मुझे जैसे भी टाइम मिलेगा बारह बजे के बाद, तो मैं लाइव ज़रूर आऊँगी, तो आप लोग प्लीज़ रेडी रहिएगा। तो जी चलिए, बातों ही बातों में कपड़े वगैरह सब धुल गए हैं, फटाफट से आ गई हूँ किचन में, तो बर्तन साफ़ कर रही हूँ। तो बर्तन यहाँ पर जो है ना काफ़ी सारे हो गए थे, क्योंकि आ, कुकर वगैरह भी था जिसमें बतफे वगैरह उबाला था, तो वो सब बर्तन थे, तो और परात वगैरह सब कुछ मतलब ऐसे ही था, काफ़ी बर्तन थे। और मैंने ना आ, किचन से दूर, किचन में ही सारा मेरा सब कुछ अवेलेबल है, जैसे ये वॉशिंग मशीन वगैरह सब कुछ, तो मुझे कहीं आना जाना नहीं पड़ता, यहीं कहीं साथ के साथ मैं मशीन को घुमाती रहती हूँ। और बहुत ही अच्छा हुआ कि मैंने सुबह ही छः बजे मशीन लगा दी थी जब मैं उठी थी, अगर नहीं लगाती ना तो अब तक मेरे कपड़े जो है ना, बच्चे तब तक आएंगे, बच्चे तो एक डेढ़ बजे तक आएंगे, तब तक जो है ना मतलब मैं निकल जाऊंगी तब तक, लेकिन उनका ध्यान उनकी चाची रख लेंगी। अब तो दो दो हैं, पहले एक थी और अब जो है ना दो दो हैं, तो दोनों अच्छे से ध्यान रख लेंगी, खाना वगैरह खिला देंगी, कपड़े वगैरह चेंज कर देंगी। और उर्वी समझदार है तो उर्वी तो अपना काफ़ी सारा काम खुद ही कर लेती है, लेकिन kavya का ये है, kavya अभी छोटी है ना, तो इसी वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है उसकी वजह से, तो लेकिन वो फिर भी उसे अगर कुछ समझाते हैं ना तो वो कर लेती है। बाकी आ, शाम तक मैं चार पाँच बजे तक आ ही जाऊंगी। और अभी मुझे जाते जाते ही वैसे भी बारह एक तो बज ही जाएंगे ना, तो जाते आते आते ही मुझे चार पाँच बज ही जाएंगे। तो जी बस यहाँ पर बर्तन वगैरह मेरे धुल गए हैं और फटाफट से जो है ना बर्तन वगैरह धो के मुझे झाड़ू और पोछा लगाना है, क्योंकि झाड़ू पोछा मेरा अभी नहीं हुआ था, क्योंकि यहाँ पर जिस दिन कपड़े धुलते हैं ना तो कपड़े धुलने की वजह से ना यहाँ पर पानी पानी सा हुआ रहता है, तो इसी वजह से तो पोछा मैं बाद में ही लगाती हूँ जब पूरा काम ख़त्म हो जाता है। तो बस एक ही बार के कपड़े और रह गए थे, इनको भी खंगाल देती हूँ फटाफट से और फिर आ, हो जाती हूँ रेडी। अच्छा सुबह का वीडियो तो मतलब मुझसे नहीं हो पाया था सारा, मतलब सारा अपलोड नहीं कर पाई थी मैं, आ, क्योंकि मैंने बताया था आपको कि मेरा जो ट्राइपॉड पे मैंने फ़ोन तो लगा दिया था, लेकिन मैं उन्हें ऑन करना ना बिल्कुल भूल गई थी और मुझे बिल्कुल भी अच्छे से याद नहीं रहा कि मैंने फ़ोन ऑन नहीं किया है। लेकिन ये मेरा early morning routine ही था, तो यहाँ पर मैं ऐसे ही अपने सारे काम जो है ना डिवाइड कर लेती हूँ। मतलब जैसे मैंने खाना इधर चढ़ाया है तो दूसरी तरफ मैंने जो है ना मशीन अपनी लगा दी है। तो धीरे धीरे मेरे सारे काम जो है ना आसानी से होते चले जाते हैं और टाइम से निपट भी जाते हैं। तो चलिए फटाफट से मेरे कपड़े जो है ना कंगल गए हैं, इनको मैं डाल देती हूँ सूखने के लिए और बस साथ ही साथ करूँगी अपने इस वाले वीडियो का यहीं पे एंड। तो जी वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को और बेल आइकन को दबाना प्लीज़ मत भूलिएगा। तो ऐसे ही रोज़ अच्छे अच्छे ब्लॉग्स देखने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मैं आपसे मिलती हूँ अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, take care. Good morning friends and welcome back to my channel. तो जी ग्यारह बज चुके हैं, साढ़े ग्यारह, और अब मैं निकल रही हूँ, जाऊँगी और कपड़े वगैरह सब धुल गए हैं, बस सारे कपड़े धोते धोते मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग गया। अभी जा रही हूँ, जाते वक्त देखते हैं कितना टाइम लग जाता है, क्योंकि मुझे किसी और काम के लिए भी जाना है और फिर उसके बाद जाना है मम्मी से मिलने, और मम्मी की हालत क्या है क्या नहीं वो मुझे जाकर ही पता चलेगा, क्योंकि फ़ोन पर तो जैसी बातें होती हैं वैसी ठीक हैं। बाकी अभी जा रही हूँ, देखती हूँ कितने बजे तक शाम को आती हूँ और जैसी भी सिचुएशन होगी जो भी होगा तो मैं आप लोगों को ना नेक्स्ट व्लॉग में ज़रूर बताऊँगी। और चलिए चलते हैं, निकलते हैं, क्योंकि बहुत तो चलिए इस वाले व्लॉग का करती हूँ यहीं पे एंड, मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में। तो till then bye bye, take care और बाय बाय।